इधा आई बाट्म और इस डिस्क्रिप्सिन बॉक्स में आपको इस सब्जेट रिक्ष्ट ब्लेलिस मिल जाएगा वेल्कम टेवीडियो नमपर 2.9 या फिर लेक्ष्ट नमपर 2.9 बोलो यहाँ प्याँ एक बहुत इंपॉर्टन प्रॉब्म सौल्ड करने वाले हैं ठीक है व क्या बोलता है यह question काफी important है क्यों आपको बाद मलूं परेगा the crank and connecting rod of a theoretical steam engine are 0.5 meter and 2 meter long respectively crank आपको यह that is 0.5 meter connecting rod आपको दिया that is 2 meter long दिया हुआ है okay the crank makes 180 rpm in the clockwise direction when it has turned 45 degree from the inner dead center position determined okay यहाँ पर यह सब चीज़ों को determine करना है यहाँ पर एक दो तीन चार ट्रोटल चार चीज़ों को अपने यहाँ पर डिटावाइन करेंगी लेकिन आपको यहाँ पर कहीं भी नी दिखा होगा in the given figure okay आपको कहीं भी यहाँ पर जब question को read करोगे तो आपको कहीं steam engine we need to draw slider crank mechanism जहाँ जो crank है उसका length मुझे दिया यहाँ पर यहाँ पर क्नेक्टिंग दावर होगा यहाँ यहाँ पर क्रेंग का जो कर रहा है तो सबसे important चीज़ है कि यह जो crank अपना दिख रहा है ओके मैं इसको थोड़ा जूम कर लेता हूं तब कप आपको जो अच्छे से यह वाला पार्ट दिखें okay yes I hope आपको यह वाला पार्ट जो आपको अच्छे सब दिख रहा होगा है ना ठीक है यह जो crank क्या करता है यह क्या करता है यह क्या करता है तो यह position जब यहाँ पर आएगा इसको हम बोलते आपको यहाँ पर आपको आपको यहां पर रिखार गए अपने क्या है यह अपना प्रिस्टन हों गया जो कि यहां पर क्या करेगा यह हमां क्या है connecting rod है जो कि question में यह कितना दिया अपने कहां पर तू मिटर लॉंग दिया है ना और यह अपने कितना यहां पर 0.5 मिटर दिया हुए तो सबसे तो यहां पर दिख लेता हूं मैं 0.5 मिटर को मैं आपर क्या जों किया हूं yes that is 2 cm ओके यस तभी क्या है यह थोड़ा बड़ा दिखेगा और बड़ा दिखेगा तो आपको अच्छे से समझ वायाएगा है कि नी तो अगर यह 0.5 मिटर जिसको मैं 2 cm में दिखाया हूं तो यह 2 cm था तो यह कितना होगा यह इसको इंटू 4 करो है ना 5 into 4 तो 2 हो रही कि नी इंटू 4 क्या हो मतलब यह 2 मेटर को दिख रहा है उसको इंटू 4 करो that is 8 cm मुक्राइब कि यहां पर में टू करम की यहां पर वैसे लोजिक मत लगा ना कि इसको इसको तो मिटर को फो से मल्टी बा करने पर eight मिटर होन्द ऐसा नहीं है मैं इसको मिटर सेंटी में चेंज कर रहा हूं हम पर जो स्केल हमको लेना है that is in centimeters तो यह हमारा को eight centimeter रहे हमारा का two centimeter एक्चोनमे में लेकिन यह कितना है 0.5 हो यह हमारा कितना है टू मीटर से ओके इसको डॉ कैसे क्या हों यह सब सब्सक्राइब करेंगे एक होरिजॉन टलाइब करेंगे यहाँ पर पॉइंट-टान्ट मार्क करेंगे यहाँ से मुझे यहाँ फिट्स लिंग हो जाएगा यहाँ से यहां पर दिया है this is 0.5 मेंटर और यहां पर आइंगल दे राटी एस फट्यवाइड डिग्री है ना तो यहां पर टू सेंटीमेटर लेते हो यहां पर मैं तू सेंटीमेटर एट फट्यवाइड इंगल मैं यहां मार्क कर दूंगा पॉंट भी में मिल जाएगा ओके अब यह यहां पर पिश्टन से जूड़ा हुआ है और पिश्टन का पॉइंट होता है यह इस होरिजॉंटल लाइन पर होता है तो हम क्या करेंगे यह अपने सबसे कितना हुगा यह सेंटिमेटर हुजाएगा आप राउंड़ पर करना करना का लेंग्छ यहां पर कैसे कट करींशन तो बूल जाओ बॉक्स बना लिए और यह है ना जी है तो यहां फिर दिखा दियो इसको को है यह अपना बन गया है मतलब मतलब 2 cm को यहीं कॉत मारा ताके कम आ पॉरξे हो प्रहित इनने से खक्राःति है यह पिर प्रहों को Name Rou gonna पूचा गया है अब यहां पर जो लिखा है ना उसको मैं पर लिख दिया हूँ जो आपको यहां पर दिया हूँ है और साथ में ठीक है अगर दिया है तो मैं ओमेगा बी निकाल सकता हूं यहां इसली निकाल सकते हैं तो यहां पर समझ में यहां अगर में पास ओमेगा है तो हम यहां पर विलासिटी निकाल सकते हैं यहां करें आपना प्प्यक्स है तो हम यहां पर विंगा है यहां विंगा जये गारी गेげगाईर्य उन्मेग चाणirement यह addition that is ob okay omega ob के value यहाँ पर दीवे that is 18.85 radians per second और ob का length यहाँ पर अपनों की तर्य that is 0.5 meter यहाँ पर दिया हुआ है तो इसको अपर यहाँ पर रखेंगे तो मुझे आपके तो 9.4 cm मिलेगा अब question क्या का पूछा गया है पहले इसको अपन देख लेते हैं पहला question पूछा गया that is velocity of piston velocity of piston मतलब yes इस point P का मुझे आपके क्या पूछा क्या है velocity पूछा गया तो यहाँ पर मैं लिखा हूँ velocity of P okay yes second क्या पूछा क्या गया देखा हूँ connecting door पे अपना एक point E होगा that is yes 1.5 meter from the guardian pin okay 1.5 meter from the guardian pin guardian pin कौन सा होता है यह होता है point P okay इसको यहाँ पर जो pin होता है that is guardian pin होता है यहाँ सम्क्या करेंगे इसी connecting door पे अपन एक E point दिखाएंगे okay और यह guardian pin से कित्ते दूरी पर है that is 1.5 meter तो यहाँ पर यह फैने टूरी यहाँ पर कितना चुछ मित्र का है तो two meter में यह कितना होगा अब बात है कि अगर टू मिट्र को मैं चार भाग में करूँग तो तो 3 भाग तो 1.5 होगा वैसे ही अपने पास यह लेंद्थ एक्चलेम कितना है जो मैं आप स्केल दियो उसके साब से कितना होगा तो अगर टू के साब से 1.5 यहां पर तो अगर मैं 1.5 से डिवाइड करूं तो अपने किता होगा है यहां पर वैसे यहां पर पोटल लेंथ यहां पर एक्शल में किता हो आप से 8 लिया हूं अब आपको दिख रहा होगा तो एक लिया हूं उसको अब मैं 6 से डिवाइड करूंगा तभी कहा होगा आपे 4 इस टू 3 करेशियो मतलब यहां से जब 6 सेंटीमेटर आके बढ़ूंगा तुमोझ यहां पर जो हमको VE भी निकालना है लेकिन यह सब को निकालने के लिए हमको क्या पहले बनाना पड़ेगा यह सब करेंगे और अच्छे से समझते हुए क्या पॉंट को समझते हुए अगेर मैं यहां पर यहां पर यहां बनाने वाला हूं तो आपको अच्छे साइड है मिलें कि exactly मैं कै सिसे है स्कुरार करें यूस कर रहाऊ है ना थीक है लो सिफके डागलाम राने कि लेको पूइंट्र यहां पि रिखा हुँगा यहां पर पियंधे निकाल अपको पता होगा यहां पर हमने है निकाल सुका और चेड हो। 9.4 cm है ना तो यहां पर मैं कैसे लूँ ओकि अगर मान लो यहां पर 10 cm 10 मेटर पर सेकेंड होता जिसको मैं 5 मेटर में शो करता है 5 मेटर में ज्यादा बड़ा नहीं होगा है ना देखो स्केल के आप से देखेंगे तो कितना हो रहा है यहां पर यहां पर अच्छा बड़ा बन 2 meter per second को मैं आप पर क्या मान लेता हूं that is equivalent to 1 cm तो उसके हिसाब से 9.4 meter per second कितना बन जायागा मैं आपको अजुम करने बुला था 10 है ना लेकिन आपको यहां पर 10 नहीं है हमको यहां पर 9.4 ही लेना है तो उसके हम क्या करेंगे yes यहां पर देखो मैं आपको पिछे वाले व 1 cm मान दा हूं अब यहां पर 1 meter per second जो है वह अपना कितना होगा 1 upon 2 cm यहां पर बन चुका है क्या आपको दिख रहा होगा यहां पर क्लेरी यस अब यहां पर कितना होगा आपको 9.4 meter per second दिख रहा आपको and this equals to what 9.4 अपर में यहां पर 2 cm हो जागा that is how much 9 4.7 यहां पर आपको इस point का okay velocity of b जो दिखाएंगे b कर दो दिखाएंगे velocity that is what that is how much yes 9.4 का half that is 4.7 cm दिखाएंगे okay yes अब यहां पर आपको पता है सबसे पर हम क्या दिखाते हैं yes जो हमारा fix point होता तो यहां पर fix point कौन सा है पी जो point है वो अपना किस पर slider पर है लेकिन ओ अपना किस पर है yes fixed link पर है तो यहां पर हम दिखाएंगे पहले point O okay यह अपना क्या हो गया point O हो गया यहां पर आपन velocity diagram में जो भी आपन दिखाएं that is in small letters अब हमें पता है कि इसका rotation की इधर है तो इसका point बिखाएंगे रोगा है दर्होंगा है दंब जोगा कैसे की 90 डिग पू οगै तो मुझे करना क्या होगा yes this का 90 डिग्री निकालना होगा थे न तो मैं इधर दूखाए रहे हो पहले हैं लेकिन दिखाऊंगे हैना मैं इधर क्रेंब करने कुषिश क्खेंच कर रहा हूं लेकिन फो वेल समझने में इसलिह मैं पडर दिखा रहा हूँ ॏ कि यहाँ पर इसको मैच कर लिया और यह अपना पॉंट आ गया ना इनुक्त की आ कि अब इसको कहां पर दिखाएंगे यहां पर दिखाएंगे इसको रहा कि इसको मैं इसको मैं पर मिला दी हम थेकर अब इसको जो है πα्लाझ मैं एक्या करों कि आपको और थौड़ निकार करों करें कि फिसका उपर रकर हूं ऊपर दीखको जो है मैं इसको इंग रहा हुए क्या है इसको तो इसको अई पर रखुँँगा King और इसके उपर slide करूंगा, आगे लेकिया हूं कहाँ पर इस point पर लेकिया हूंगा, तो मुझे यहाँ पर एक line लाइन डोग करने को मिलेगा, और कितने line लाइन डोग करना है, मैं यहाँ पर line डोग करना है, अब हम क्या करेंगे, 4.7 यहाँ पर mark करेंगे, यहां तक करें अगर आपको noise हो रहा होगा surrounding को तो please sorry okay yes यहां पर यहां से लेकिए यहां तक अपने कितना 4.7 तो यह अपने क्या point के लाएगा that is point B और यह जो है इसको हम क्या बोलेंगे velocity of B या फिर इसको पॉइंट क्या करेंगे इस लाएग को आपन क्या करेंगे तो यहां पर यह अपना क्या है velocity of B है आपको यह वाला जो point अपको clear हो चुका होगा है ठीक है अब बात आती है BP की बात आती है तो BP को आपन कैसे बनाएंगे यह सा को पता होगा इस लाएंगे 90 डिगर अपने को लाइन लेना पड़ेगा है ना तो कैसे लेंगे यह काम करता हूं मैं ड्राफ्टर के यूसर वाग को बताता हूं मैं ड्राफ्टर के help से बहुत जल्दी अपन इसका 90 डिगरी को अपन यहां पर दिखा सकते हैं तो यहां पर यह इसको ऐसा होगे यहां पर हलका से klar ke डीख रहा है यह अतना के अस लिखेयर का बस्का जो अपना जो जडुड़ रहा है उसलिकर प्राइंघ रहा हूं है अब मुझह करना क्या होगा दिखो यहां पर दीया हूँ है यहां प्र प्वाइंट्ध यहां पर आरेक लिंग बना रहा है तो यह कुछ दिख रहा है इसको कहां पर लेक्षाएंगे लेकिन पी कहां पर होगा वह एक्जैक्टली हमको नहीं पता क्योंकि पी जो है उपर वह सकते नीची पर वह सकता है सब्सक्राइब करना होगा वहाँ पर यहां में पर यहां में जाहा होके तो आप सेट स्कुर्स कर लिए इसको मैं हमें रख लिया ठीक है इसको नीचे ले रहा हूं आपका सब्सक्राइब इसको मैं यहां पर लेक्टा गया हूं ओके यहां पर लेक्टा आगया अब यहां पर हम क्या करेंगे इक लाइन् ड्रो उसकता है यहां पर ओसे और लेक्टा अपर यहां राता है तो यहां पर पस उपार है अब देखो P point कहां पर इस slider पर है कि नहीं P point कहां पर slider पर भी है okay yes P point अपना slider पर है तो slider का कैसा बनेगा yes horizontal बनेगा horizontal मतलब parallel to this fixed line okay parallel to the fixed line but passing through point O okay O क्यों क्योंकि O अपना क्या है fixed point है okay fixed point on this velocity diagram velocity diagram पर जो अपना fix point O है यहां से pass करेगा but it should parallel to this fixed line okay तो कैसे करेंगे देखो यहां पर इसको लेकर आगया okay इसको ऐसा parallel में आपर लेक लिख लिया है यहां पर parallel आपको दिख रहा होगा okay अब मुझे करना कि यहां पर parallel line डॉक करना ना passing to point O तो हम इसके help से दूस्रेवाले sets को क्या करेंगे yes इसको मैं पर meet कर आवा दिया है है ना match करने फिसको मैं नीचे लेकिया होगा मैं okay नीचे कहां तर लेकिया होगा मैं point O तक लेकिया है ना point O तक देखो यहां पर point O पर आ गया यह यह अब यहां पर पूछनी निकार लोगे तो यह अपना क्या होगा capital P हो जाएगा बराबर ठीक है अब हम क्या करेंगे इसको अपने हाँ पर जोइन कर लेंगे yes अपने हाँ पर जूड़िया इसको अपने हाँ पर डार्क कर रहा हो ना तक आपको समझना अच्छे से अब यह देखो क्या अब मुझे क्या करना है इस पॉइंट को दिखाना है तो पॉइंट ए कहां पर है देखो यहां पर बीपी पर है कि नहीं तो यहां पर बीपी कहां पर यहां पर है तो यहां पर इसी लाइन पर क्या आएगा अपना पॉइंट ए आएगा बट यह रेश्यो को मेंटेन करते वाएगा रेश्यो मेंटेन मतलब जैसे कि यह हमारा ल यहां पर अगर मैं और लेता हूं that is small e तो यहां के साब से क्या हो जाएगा that is b p upon thisा पर क्या हैगा pe okay that is pe यह ना क्योंकि इसका लेंद मुझे पता है okay तो वैसे यहां पर bp होगा अपना small b small p upon small p small e हो जाएगा okay यहां पर हैं सम्वेर हीर ओके बीके नज़्रीक में कहीं होगा अब बीपी के वाल्यू कितनी दिया यहां तो 2 मिटर अपर यहां पर क्या है अपना यह तो हमको करना क्या है यह पी निकार ना पी एक का वैल्यू क्या हो जाएगा इसको अपना रहे है तो 3.4 इंटू 3 यहां पर यह मल्टिप्र हो जाएगा और नीचे अपना क्या एक फोर रहाएगा ओके यह इस इसको उपन जल्दी से कैल्कुलेट कर लेते हैं अब चब्सक्राओं कितने आ रहे है यहां इसकी फाल कितनी आ रहे है यहां पर यहां पर इस दूपॉंट 5 5 सैंटेमेटर के असपाश आ रहा इस दूपंट 5 से 6 है ना 2.55 का मतलब क्या है 2.5 और 2.6 के बीच का आ प्वाइंट है ना तो यहां पेंसिल को शाप रखियेगा ओके और कहां से लेना है आपको P से लेना है point okay P से point लेना तो आप उसको ऐसा कर ला नहीं तो यह ऐसा मत करो yes 2.5 और 2.6 के बीच का है तो यह 5 और 6 से ध्यान रखिएगा yes यहाँ पर हो गया यह अपना point जो है 2.5 और 2.6 की बीच में आएखना तो यह अपना point क्या हो जाएगा pointe okay तो यह अपना point क्या हो जाएगा अपनी point e हो जाएगा fine yes तो यह अपना बन गया velocity diagram with yes this point e ok अब यहाँ पर एक बहुत important दियान रखिएगा यहां पर बहुत इंपॉर्टन चीज पुछा गया था that is velocity of e okay इसको मैं निकालोंगा बाद में इसको मैं निकाल के बाद में रिखाऊंगा बहुत इंपॉर्टन पॉइंट रही है velocity of e निकालना है ना तो यहां पर को दूसरा number यहां पर लिखा एक कि कोई दूसरे एनपर लिखा है कैहां वी िलिखा है यहां मतलब क्या होगा उरीज्ए ओर फिर इसकी सोम्तप्व swarm AMY तो हम क्या करेंगे यहां पर इसको जॉन कर लेंगे अब यह जो लेंथ देगा यह लेंथ हमको किता मिल रहा है पर देखो 4.4 मिल रहा है तो आप 4.4 cm को आप यहां पर चेंज करेंगे तो वहां पर जो मुझे मिलेगा वैल्यू that will be velocity of e इसको हम कैसे दिखा है that is by graphically तो सिंस हमाई को पता है कि 2 meter per second अपना 1 cm है तो 4.4 cm कितना हो जाएगा 4.4 cm कितना होगा उसको डबल करेंगे that is 8.8 meter per second ठीक है तो velocity of e है न ग्राफिकली ग्राफिकली we can say ओके यहां पर c e o okay that is e यहां पर इसको कैसे दिखाएंगे अपर दो इसको पैसे दिखा सकते हो यह अपना क्या है v e है ओके ग्राफिकली we can say that is v e is how much यह अपना कितना 4.4 cm था तो 4.4 cm रहां रखें तो यहां कितना होगा अपना यह यहां पर 8.8 meter per second होगा that is 8.8 meter per second हो जाएगा okay तो आपको आपको यहां पॉइंट जहां clear हो चुका होगा सकता हो अब हम क्या करेंगे यह स Já 봉 क्या है और ओमेगा वीप्य पाइए तो इसको पर पर कैस निकलेंगेघी मुझ पर अब अब अन्हाइं कदिन करेंगे तो मुझे पर क्या मिलेगा अध़ी मिल जाएगा,का यहां पर centimeters मिलेगा तो इसको पन करेंगे विरावसिटी में इसको पन बट कर सकते हैं ना जिसको जल्दी से पन देख लेए तो कितना रही है यह सी यह 4 cm का है तो यह 4 cm वह तो अपने यह 8 मिटर पर सेकेंड हो जाएगा तो यहां पर यह भी अपने क्या मिलेगा ग्राफिकल मिलेगा graphically we can say that is vp is how much 8 meter per second okay vp हमको कितना मिला 8 meter per second मिल चुको graphically fine अब मुझे यहां पर क्या चीए omega vp चीए है ना omega vp चीए तो omega vp क्लिए हमको क्या करना पड़ेगा यहां पर मैं लिख लेता हूं yes यहां पर आपको दिखाता हूं yes now omega vp is equals to what velocity of vp okay upon me vp का जो length है okay in meters okay तो यहां पर आपन देखेंगे vbp actual में है कितना vbp मतलब इसका length कितना है है ना तो इसका length आपन निकाल चुके थे है ना यहां पर देखोगे तो यहां पर जब मैं ratio निकाल था इसका yes bp का value कितनी है थी 3.4 cm रहा था okay तो 3.4 cm मतलब कितना होगा हाप पर 6.8 meter हो जाएगा okay अगर 1 cm का 2 meter per second है तो 3.4 cm कितना होगा उसको double कर लो okay in meter per second तो यह कितना हो 6.8 meter per second हो जाएगा okay तो यहां पर आपन रखेंगे that is 6.8 meter per second okay और निचे अपना क्या हैगा bp का value है okay bp हमको कितना दिया होगा था yes यह जो bp है that is how much अपको question में दिया that is how much 2 meter है तो यहां पर yes इसको divide कर लो that is 2 meters इसको divide करना पर मुझे कितना में जाएगा that is 3.4 क्या हो गई है omega निकाल रहे है that is radians per second हो जाएगा okay तो देखो finally हमने सभी को निकाल लिया है okay आपका value जो है मेरे value थोड़ा बहुत differ कर सकता है because यह graphical method है okay और हम इंसान है तो हमसे भी थोड़ा बहुत उपर-nीचे हो सकता है है तो यहाँ पर जितना निकाल चुका हूं और आगे का जो पार्ट है that is 4th जो पार्ट पर प्रिसे गया है that is velocity of rubbing at the pins of crank shaft crank and cross head when the die of their pins are 50 mm 60 mm 30 mm respectively इसके लिए मुझे का करना पड़ेगा velocity of rubbing को पहले पढ़ना पड़ेगा okay rubbing velocity हम पढ़ेंगे अगले वाले वीडियो में और उसके बाद मतलब 2.9 वाला वीडियो नंबर यह है तो 2.10 में हम क्या रिखेंगे velocity of rubbing होता क्या है फिर 2.11 में मैं इसी problem के इस वाले भाग को मैं आपर solve करूंगा okay तो तब तक के लिए thank you so much for watching this video thank you thank you thank you so much क्या है